Hello friends, welcome to my channel Maths with Sakshi. So friends, आज हम करने वाले हैं हमारी एक्सरसाइज 6.5 और ये हमें करना है differentiation by transformation. So friends, इस एक्सरसाइज को करने से पहले आप एक बार सभी ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूलाज रिवाइज कर लीजिए और अगर आपके पास ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूलाज अवेलेबल नहीं है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपको प्रोवाइड करा दूंगी। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी एक्सरसाइज 6.5। सो फ्रेंड्स, इसमें हमें कुछ ना कुछ x की वैल्यू सब्सटीट्यूट करनी होती है और उसके बाद करना होता है Differentiation. सो देखिए, अगर हमें कभी भी इस फॉर्मेट में मिलेगा a square minus x square तो हम उसके प्लेस पर रखेंगे साइन थीटा या फिर कोस थीटा। और अगर हम इस फॉर्मेट में देखते हैं x square minus a square तो इसमें रखते हैं हम सेक थीटा या फिर कोसेक थीटा। और यदि हमें मिल जाता है a square plus x square तो इस केस में हम रख देते हैं टेन थीटा या फिर कोट थीटा। सो चलिए देखते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है y is equals to sine inverse under root one minus x square. तो देखिए हमारे इस वाले फॉर्मेट का है ना, a square minus x square का, तो यहाँ पर हम पुट कर देते हैं x is equals to cos theta. तो हम ये कह सकते हैं थीटा की वैल्यू आ गई हमारी कोस इनवर्स एक्स। तो देखिए यहाँ पर क्या हो गया, y is equals to sine inverse under root one minus cos square theta. और हम जानते हैं one minus cos square theta क्या होता है, साइन स्क्वायर थीटा। तो अंडर रूट से स्क्वायर कैंसिल हो गया और हमारे पास बच गया साइन इनवर्स साइन थीटा। और हम जानते हैं साइन इनवर्स से साइन कैंसिल हो जाता है और हमारे पास बच गया y is equals to theta. और थीटा की वैल्यू हमारी कितनी है, कोस इनवर्स एक्स। और अब इसका क्या कर देते हैं, differentiation. So d y by d x कितना हो गया हमारा, माइनस के one upon under root one minus x square. Next है हमारे पास y is equals to cos inverse under root one minus x square. तो इसमें हम पुट करेंगे x is equals to sine theta. तो थीटा की वैल्यू कितनी आ गई है, साइन इनवर्स एक्स। तो अगर हम यहाँ पर रख देते हैं तो हमें मिल जाएगा one minus sine square theta. और हम जानते हैं one minus sine square theta क्या होता है, कोस स्क्वायर थीटा, और अंडर रूट से स्क्वायर कैंसिल। सो ये हो जाएगा हमारा कोस इनवर्स कोस थीटा। तो हमारे पास क्या आ गया, y is equals to theta. So y is equals to कितना आ गया, साइन इनवर्स एक्स। Differentiation कर देते हैं तो क्या आ जाएगा, one upon under root one minus x square. Next क्या है हमारे पास, y is equals to sine inverse one minus two x square. तो यहाँ पर हम पुट करेंगे x को साइन थीटा। सो थीटा की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास, साइन इनवर्स एक्स।
तो ये हो गया है sine inverse one minus two sine square theta. और हम जानते हैं one minus two sine square theta क्या होता है, कोस टू थीटा। और हम कोस टू थीटा को क्या लिख सकते हैं, sine ninety minus two theta. तो हमारे पास क्या बच गया, नाइन्टी माइनस टू थीटा। तो y की वैल्यू आ गई है मेरे पास नाइन्टी माइनस टू और थीटा की वैल्यू कितनी थी, साइन इनवर्स एक्स। अब इसका क्या कर देते हैं, Differentiation. तो हम जानते हैं पाई बाई टू का होता है जीरो और साइन इनवर्स एक्स का क्या हो जाता है, under root one minus x square. आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ। ये क्या है, cos inverse two x square minus one. So इसमें हम पुट कर देंगे x is equals to cos theta. So theta की वैल्यू कितनी हो गई है, cos inverse x. So y is equals to cos inverse two cos square theta minus one. So ये हो गया cos inverse cos two theta, क्योंकि two cos square minus one और one minus two sine square theta, इनका ही फॉर्मूला क्या होता है, cos two theta. So y मेरे पास कितना बच गया है, टू थीटा। तो y is equals to two और थीटा की वैल्यू कितनी है मेरे पास, कोस इनवर्स एक्स। Differentiation करते हैं तो आ जाएगा माइनस के two upon under root one minus x square. आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। ये कह रहा है y is equals to cot inverse one minus x square upon two x. So यहाँ पर हम पुट कर देते हैं x is equals to tan theta और थीटा की वैल्यू आ गई है टेन इनवर्स एक्स। सो मेरे पास आ गया y is equals to cot inverse one minus tan square theta upon में टू टेन थीटा। सो हम एक काम करते हैं, टेन को हम क्या लिख सकते हैं, साइन अपॉन कोस। तो हमने यही किया, यहाँ पर टेन स्क्वायर थीटा के प्लेस पर लिख दिया sine square theta upon cos square theta, और यहाँ पर टेन थीटा के प्लेस पर क्या लिखना है, sine theta upon cos theta. अगर हम एलसीएम वगैरह लेते हैं तो यहाँ पर क्या आएगा, cos square theta minus sine square theta, और नीचे बचेंगे टू साइन थीटा। एक कोस थीटा से एक कोस थीटा कैंसिल हो जाएगा और एक की साइन थीटा के साथ हो जाएगी मल्टीप्लाई। हम जानते हैं cos square theta minus sine square theta किसका फॉर्मूला होता है, कोस टू थीटा का, and two sine theta cos theta किसका होता है, साइन टू थीटा का। और हम ये भी जानते हैं कोस अपॉन साइन क्या होता है, cot theta. So cos two theta upon sine two theta क्या हो गया, कोट टू थीटा। कोट से कोट इनवर्स से कोट गायब, और हमें पता है टू थीटा यानी थीटा की वैल्यू कितनी है, टेन इनवर्स एक्स। सो इसका कर देते हैं Differentiation, जो आएगा two one upon one plus x square. Next है हमारे पास क्वेश्चन नंबर सिक्स।
इसमें क्या कह रहा है, sec inverse one upon two x square minus one. तो यहाँ पर हम पुट कर देंगे x is equals to cos theta. तो थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, cos inverse x। यहाँ पर पुट कर देते हैं तो हमें मिल गया है two cos square theta minus one. ये फॉर्मूला है हमारा कोस टू थीटा का। तो कोस इनवर्स से कोस गायब और मेरे पास बच गया y is equals to two theta. Theta की वैल्यू पुट कर देते हैं और इसका क्या कर देंगे, Differentiation. नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेवेंथ। इसमें क्या दे रखा है, y is equals to cos inverse four x cube minus three x. तो इसमें हम पुट कर देंगे x is equals to cos theta. तो मुझे थीटा की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, cos inverse x। तो यहाँ पर आ जाएगा y is equals to cos inverse four cos cube theta minus के थ्री cos theta. ये किसका फॉर्मूला है, cos three theta का। cos inverse से cos गायब, मेरे पास बच गया थ्री थीटा। थीटा के प्लेस पर लिख देंगे cos inverse x और अब इसका कर देंगे Differentiation. और हमें पता है cos inverse x का कितना होता है, माइनस के one upon under root one minus x square. ये देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट्थ। एट्थ में कह रहा है y is equals to tan inverse three a square x minus x cube upon में a a square minus three x square. तो इसमें हम पुट कर देते हैं x is equals to a tan theta. So theta की वैल्यू कितनी आ जाएगी, tan inverse x upon a. So ये हो जाएगा y is equals to tan inverse three a. देखिए ए स्क्वायर पहले से थे और x के प्लेस पर a tan theta लिखेंगे तो कितने हो गए, a cube tan theta. ये कितने हैं, a cube tan cube theta. नीचे a a square minus three a square tan square theta. ऊपर से ए क्यूब कॉमन ले लेते हैं और नीचे से ले लेते हैं ए स्क्वायर, और ए स्क्वायर में ए की मल्टीप्लाई करेंगे तो ए क्यूब, ऊपर नीचे से ए क्यूब कैंसिल, तो मेरे पास बच जाएगा थ्री टेन थीटा माइनस के टेन क्यूब थीटा अपॉन में one minus three tan square theta. और ये किसका फॉर्मूला है मेरा, टेन थ्री थीटा का। तो मेरे पास बच गया y is equals to three theta. So theta की वैल्यू कितनी है, tan inverse x upon a. So d y by d x मेरे पास कितना आ गया है, three into one upon a one plus x upon a का होल स्क्वायर। सो ये हो गया है three upon a a square plus x square upon में ए स्क्वायर। तो ये हो गया है three a upon a square plus x square और यही होगा मेरा आंसर।
आ जाते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर नाइन्थ पर, जो दिया हुआ है tan inverse a plus x upon one minus a x. तो इसमें हम क्या करेंगे, इसमें हम पुट कर देते हैं a is equals to tan alpha and x is equals to tan theta. तो अल्फा की वैल्यू आ गई है tan inverse and theta की वैल्यू आ गई है tan इनवर्स एक्स। तो y मेरा कितना आ गया tan inverse tan alpha plus tan theta upon one minus tan alpha tan theta. और हम जानते हैं कि इसका फॉर्मूला होता है tan अल्फा प्लस थीटा का। सो मेरे पास क्या बच गए, अल्फा प्लस थीटा। अल्फा के प्लेस पर मैंने पुट कर दिया tan inverse a and theta के प्लेस पर पुट कर दिया tan इनवर्स एक्स। जब इसका Differentiation करेंगे तो tan इनवर्स ए हमारा कांस्टेंट है क्योंकि इसके पास x है ही नहीं और हम x के रेस्पेक्ट Differentiation कर रहे हैं तो इसका हो जाएगा जीरो। और tan इनवर्स एक्स का हम जानते हैं one upon one plus x square. So आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ, जो हमें दिया गया है y is equals to cot inverse one plus x upon one minus x. तो यहाँ पर हम पुट कर देंगे x is equals to cot theta. So theta की वैल्यू कितनी आ जाएगी, cot इनवर्स x। तो ये हो जाएगा cot pi by four cot theta plus one. देखिए वन तो एज इट इज है और x की मल्टीप्लाई में हम क्या मान सकते हैं, वन। तो वन क्या होता है, cot पाई बाय फोर की वैल्यू वन होती है ना, तो इसलिए हमने यहाँ पर लिख लिया cot pi by four cot theta plus one. फिर से हमने यहाँ पर वन को क्या लिख लिया है, कोट पाई बाय फोर और x के प्लेस पर क्या आ गया, कोट थीटा। और ये मेरा पूरा फॉर्मूला किसका है, cot theta minus pi by four का। सो मेरे पास बच गए theta minus pi by four, theta की वैल्यू पुट कर लिया कोट इनवर्स एक्स। Differentiation करेंगे तो कोट इनवर्स एक्स का होता है माइनस के one upon one plus x square और पाई बाई फोर का हम जानते हैं कितना होता है, जीरो। नेक्स्ट है मेरा क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ, इसमें दिया गया है y is equals to tan inverse one minus cos x upon sine x। तो हम वन माइनस कोस एक्स को क्या लिख सकते हैं, two sine square x by two, और साइन एक्स को क्या लिख सकते हैं, two sine x by two and cos x by two. Two से टू कैंसिल, एक साइन से एक पावर कैंसिल, और ये मेरे पास क्या बच गया, sine x by two upon cos x by two. इसको लिख सकते हैं हम टेन एक्स बाई टू। तो मेरे पास बच गया एक्स बाई टू। जब हम Differentiation करेंगे तो एक्स का हो जाता है one, so d y by d x कितना आ गया मेरा वन बाई टू। ट्वेल्थ है मेरे पास y is equals to tan inverse cos x minus sine x upon cos x plus sine x।
अगर मैं इस पूरे इसमें पूरे में मैं किससे डिवाइड कर दूं, कोस एक्स से। देखिए न्यूमरेटर में भी कोस एक्स से डिवाइड करेंगे और डिनोमिनेटर में भी, तो कोस एक्स से डिवाइड करेंगे तो वन बचेगा। Sine x sine x upon cos x tan x, same काम नीचे हो गया तो नीचे बच गया वन प्लस टेन एक्स। अब देखिए यहाँ पर वन को क्या लिख सकते हैं, टेन पाई बाई फोर, क्योंकि हमें पता है टेन पाई बाई फोर की वैल्यू कितनी होती है one, minus tan x upon में वन प्लस, इसकी मल्टीप्लाई में हम क्या रख सकते हैं one, so tan pi by four into tan x, और ये मेरा पूरा फॉर्मूला है tan pi by four minus x का। सो मेरे पास बच गया है pi by four minus x, और पाई बाई फोर का Differentiation करेंगे तो जीरो एंड एक्स का हो गया है वन, और ये मेरा फाइनल आंसर। देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। ये मुझे दिया गया है sine inverse root one plus x minus के root one minus x upon two. इसमें हम पुट करने वाले हैं x is equals to cos two theta, so theta की वैल्यू आ गई है cos inverse x by two. यहाँ पर मेरे पास बन गया है one plus cos two theta minus one minus cos two theta by two. हमें पता है इसके प्लेस पर हम क्या लिख सकते हैं, टू कोस स्क्वायर थीटा, और इसके प्लेस पर हम लिख सकते हैं टू साइन स्क्वायर थीटा। इसको क्या लिख दें, root two cos theta, square से हमारा अंडर रूट कैंसिल, स्क्वायर से अंडर रूट कैंसिल, तो ये हो गया है root two cos theta minus root two sine theta. Root two पर से कॉमन ले लिया है, अपॉन में था टू, तो ये हो गया cos theta minus sine theta. Root two से एक रूट टू कैंसिल, तो नीचे बच गए one by root two cos theta minus के one by root two sine theta. हम जानते हैं साइन पाई बाई फोर की वैल्यू वन बाई रूट टू होती है और cos by pi by four की वैल्यू वन बाई रूट टू होती है। सो मेरे पास बन गया है sine pi by four cos theta minus cos pi by four sine theta. तो क्या बन रहा है, sine A cos B minus cos A sine B, और ये फॉर्मूला होता है साइन ए माइनस बी का। सो मेरे पास बच गया pi by four minus theta. So pi by four, theta की वैल्यू थी मेरी cos inverse x by two, differentiation करेंगे तो पाई बाई फोर का हो जाता है zero and cos inverse x का होता है माइनस के one upon under root one minus x square और अपॉन में टू। देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। ये मुझे दिया गया है y equals to tan inverse root one plus x upon root sorry plus root one minus x upon में root one plus x minus root one minus x. तो इसमें हम पुट कर देंगे x is equals to cos two theta. So यहाँ पर थीटा की वैल्यू आ जाएगी cos inverse x by two.
यहाँ पर बन रहा है मेरे पास one plus cos two theta, one minus cos two theta, one plus cos two theta minus one minus cos two theta. और हमें पता है ना भाई, भाई हम जानते हैं कोस टू थीटा क्या होता है, two cos square theta minus one. तो वन से वन कैंसिल, तो मेरे पास क्या बच गया two cos square theta, two का अंडर रूट और यहाँ बच गए कोस थीटा। सेम प्रोसेस इसमें लगाया और नीचे वाले में ऊपर से रूट टू कॉमन लेंगे, नीचे से रूट टू कॉमन लेंगे और दोनों हो गए मेरे कैंसिल। ऊपर बच गए cos theta plus sine theta और नीचे बच गए cos theta minus sine theta. पूरे को कोस थीटा से कर देते हैं डिवाइड, तो ये बन जाएगा वन प्लस टेन थीटा और अपॉन में वन माइनस टेन थीटा। इसके प्लेस पर लिख सकते हैं जैसे हमने पहले क्वेश्चन में करा था, tan pi by four plus tan theta, one minus tan pi by four tan theta. और ये मेरा फॉर्मूला बन गया tan pi by four plus theta का। तो अब ये हो गया मेरे पास y is equals to pi by four cos inverse x by two. Differentiation करेंगे तो y का हो जाएगा पाई बाई फोर का हो जाएगा zero and cos inverse x by two का हो जाएगा माइनस के one by two under root one minus x square. चलिए देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। ये मुझे दिया गया है y is equals to sine square cot inverse under root one plus x upon under root one minus x. यहाँ पर हम पुट करने वाले हैं x को cos two theta. So theta की वैल्यू कितनी हो जाएगी cos inverse x by two. So ये हो गया मेरे पास one plus cos two theta को लिख सकते हैं हम कोस स्क्वायर थीटा, स्क्वायर से under root cancel. Same one minus cos two theta को क्या लिख सकते हैं हम साइन स्क्वायर थीटा, स्क्वायर से अंडर रूट कैंसिल। तो मेरे पास क्या आ गया sine square cot inverse cos theta upon sine theta. और हम cos theta upon sine theta को क्या लिख सकते हैं कोट थीटा। तो कोट इनवर्स से कोट गायब, तो मेरे पास बच गया साइन स्क्वायर थीटा। और इसको भी हम क्या लिख सकते हैं one minus cos square theta. So ये हो गया one minus cos square theta की वैल्यू थी मेरे पास cos inverse x by two. So cos inverse से कोस गायब, तो मुझ मेरे पास बच गया एक्स बाई टू का होल स्क्वायर। और इसको लिख देंगे one minus x square by four. Differentiation करेंगे तो वन का जीरो, एक्स स्क्वायर का माइनस के टू एक्स बाई फोर। मेरे पास फाइनल आंसर आ गया माइनस के वन बाई टू। देख लेते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर टू।
इसमें कह रहा है कि यदि y is equals to है sine inverse two x upon one plus x square plus sec inverse one plus x square upon one minus x square, तब हमें प्रूव करना है कि dy by D x होगा four upon one plus x square. So यहाँ पर हम पुट कर देते हैं x को टेन थीटा। सो थीटा की वैल्यू कितनी आ गई है, टेन इनवर्स एक्स। तो y मेरा क्या हो गया, sine inverse two tan theta upon में one plus tan square theta, और ये कितना हो गया, cos inverse one minus tan square theta upon में one plus tan square theta. ये मेरा फॉर्मूला किसका होता है, साइन टू थीटा का, और ये होता है मेरा कोस टू थीटा का। तो यहाँ पर कितने बच गए, टू थीटा, यहाँ पर भी टू थीटा, और दोनों मिलकर बन गए मेरे फोर थीटा। और थीटा के प्लेस पर क्या रख देंगे, टेन इनवर्स एक्स। Differentiation करेंगे तो यहाँ पर आ गया है फोर, और टेन इनवर्स एक्स का हो जाता है वन प्लस एक्स स्क्वायर। और इसी के साथ हमारी कंप्लीट हो गई है एक्सरसाइज 6.5। सो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए।